Welcome to Magnet Brains, मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं मॉक टेस्ट 13। ऑलरेडी 12 मॉक टेस्ट हो चुके हैं। मॉक टेस्ट करते रहना है, आखिरी दम तक करते रहना है, ठीक है। सारे मॉक टेस्ट तुम्हें कहाँ मिलेंगे? इसी चैनल पे जिसका नाम है Magnet Brains, जहां मिलता है हमको फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर ग्रेड 12 तक, इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में और बहुत सारी एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी। उसी में से एक एंट्रेंस एग्जाम है सीयूईटी, जो बिल्कुल गिन के 2-3 दिन में ही स्टार्ट होने वाली है। वापस हर स्टूडेंट का अलग अलग डेट्स आई होंगी, तो तुम आखिरी टाइम तक मॉक टेस्ट सॉल्व करते रहना, क्योंकि टाइम जब कम होता है तब तरीका होता है स्मार्ट वर्क करने का, ठीक। तो चलो आज के इसी पॉइंट से स्टार्ट करते हैं आज का मॉक टेस्ट नंबर 13। तो वापस वही चीज है कि सही क्वेश्चन करोगे तो प्लस फोर मिलेगी, गलत क्वेश्चन करोगे तो माइनस वन। अब यहाँ पे जरूर तुम देखोगे कि 50 क्वेश्चन उसमें से 40 करने हैं, पर मैं वापस सजेस्ट करूंगी पूरे 50 के 50 लगाओ, ठीक है। कंपटीशन नंबर्स के साथ रखो कि कितने क्वेश्चंस कर रहे हो और कितने सही हो रहे हैं उसमें से। ट्राई करो कम से कम गलत करो। अगर ऐसा लग रहा है कि कुछ गड़बड़ है छोड़ दो, ज़्यादा बेटर है छोड़ देना, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का मॉक टेस्ट। क्वेश्चन नंबर 1, वापस क्या करते हैं हम, कीवर्ड को करते हैं अंडरलाइन। अब तुम लोग बोलोगे मैम अब तो रिटर्न रहा नहीं, ये तो कंप्यूटर बेस्ड है। हाँ, पर रफ शीट तो मिलेगी ना, तो अगर ऐसे लगा तो पढ़ते पढ़ते उसको लिख लेना कीवर्ड को, ठीक। देखो जरा, which of the following plant is used as bio fertilizer. अरे देखो बायो फर्टिलाइजर्स के बारे में पूछा है, ये क्वेश्चन तो तुम्हारे बोर्ड में भी आया था अगर याद होगा तो। फिर भी अपने पास चार ऑप्शन है, उसी में से अपन को चूज करना है। याद रखो नीचे राइजोपस लिखा है, राइजोबियम नहीं लिखा है, नहीं तो कंफ्यूज होकर राइजोपस को ही टिक करके आ जाओगे। तो अगर ध्यान से देखोगे तो नॉस्टॉक, फिनेरिया, वॉल्वॉक्स और राइजोपस। तो नॉस्टॉक है एक फ्री लिविंग बैक्टीरिया जो किसकी तरह काम करता है, बायो फर्टिलाइजर की तरह भी काम करता है। तो तुम्हारा ऑप्शन क्या हुआ, ए। अब मैं जब भी कोई एक क्वेश्चन दिखाती हूँ तो क्या करोगे तुम, 2 मिनट के लिए पॉज करोगे वीडियो को, फटाफट खुद सॉल्व करोगे, उसका आंसर लिखोगे। फिर जब मैं उसके साथ डिस्कस करूंगी, अगर सही हुआ तो प्लस फोर, गड़बड़ हुआ तो माइनस वन, कायदे से देना। और अगर लग रहा है कि नहीं आता मैम तो छोड़ दो, गलत मत करो, ठीक है। ऐसा पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व होने के बाद, मतलब टू, हमारे फोर इंटू फिफ्टी क्वेश्चन, मतलब टू हंड्रेड का पेपर हो जाएगा। तो ट्राई करो कि सिंस ये टू हंड्रेड का पेपर है, क्योंकि प्लस फोर दे रहे हैं हम, अब एग्जाम की तरह ही हम ट्रीट करेंगे, तो अगर प्लस फोर दे रहे हो तो टू हंड्रेड में से अराउंड अराउंड वन एटी के ऊपर आने हैं अपने, ठीक है। तो तुम सेफ जोन में हो। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 2, How carbon monoxide मतलब CO emitted by automobiles prevent transport of oxygen in the body tissue। अगर याद होगा कार्बन मोनोऑक्साइड की ज्यादा एफिनिटी होती है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन। मतलब तुम्हें याद है आरबीसी के अंदर कौन सा पिगमेंट होता है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जब ऑक्सीजन के साथ बाउंड होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। अब ऑक्सीजन तो होता है, पर अगर पिक्चर में, पिक्चर में मतलब अगर एल्वियोलाई वाली जगह पे ऑक्सीजन भी आ जाए और कार्बन मोनोऑक्साइड भी आ जाए तो कार्बन मोनोऑक्साइड ज्यादा एफिनिटी शो करेगा हीमोग्लोबिन से, और होगा ये कि जो ऑक्सीजन अटैच होगा वो निकल जाएगा और कार्बन मोनोऑक्साइड अटैच हो जाएगा हीमोग्लोबिन के साथ। अब प्रॉब्लम यहां आएगी कि जब यही कार्बन मोनोऑक्साइड घूमता रहेगा बॉडी में तो सेल्स को कार्बन मोनोऑक्साइड थोड़ी ना चाहिए, ऑक्सीजन का काम ऑक्सीजन ही करता है, तो क्या होने लगेगा, टिश्यू की डेथ होने लगेगी। ठीक, ये सब याद आ गया। अब देख लेते हैं, वो पूछ रहे कि बताओ कार्बन मोनोऑक्साइड जो ऑटोमोबाइल से निकलता है वो transport of oxygen in body tissue में कैसे, अ, मतलब ऑक्सीजन को कैसे प्रिवेंट करता है। लो पूरी तो कहानी बोल ली, अब यही कहानी से मैच करता हुआ हमें क्या चाहिए, ऑप्शन चाहिए। By changing oxygen into carbon dioxide नहीं, by destroying hemoglobin नहीं, by forming a stable compound with oxygen। मैंने अभी क्या बोला कि कार्बन मोनोऑक्साइड की क्या होती है, ज्यादा एफिनिटी होती है ऑक्सीजन की तरफ, सॉरी हीमोग्लोबिन की तरफ। तो हीमोग्लोबिन में जो ऑक्सीजन जुड़ा रहेगा कार्बन मोनोऑक्साइड उसको हटा देगा और खुद बन जाएगा क्या, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हीमोग्लोबिन। हुआ क्लियर? क्यों? क्योंकि ये ज्यादा एफिनिटी मतलब ज्यादा स्टेबल कंपाउंड है, तो इस लॉजिक से ये सही है। अब बोलोगे मैम आंसर मिल तो गया नहीं, पर बोलोगे फिर वापस दिल है कि मानता नहीं। चलो आखिरी ऑप्शन भी देख लो। By obstructing the reaction of oxygen with hemoglobin. Obstruct तो कर रहा है, पर वही है ना कि मोस्ट अप्रोप्रिएट को चूज करना है, तो ऑक्सीजन के साथ हीमोग्लोबिन रिएक्ट नहीं कर रहा है, ये सही बात है, क्योंकि ऑक्सीजन की जगह पे कौन आ गया, कार्बन मोनोऑक्साइड। पर कार्बन मोनोऑक्साइड क्यों आ गया, क्योंकि वो क्या है, ज्यादा स्टेबल कंपाउंड, क्योंकि वो ज्यादा एफिनिटी शो कर रहा है। तो वही बात है, मोस्ट अप्रोप्रिएट पे चूज करेंगे। तो देखो जरा, carbon monoxide when inhaled combined with haemoglobin more rapidly than oxygen. ये वही मैं बोलना चाह रही हूँ, इतने देर से नहीं बोल रही कि एफिनिटी ज्यादा है, एफिनिटी ज्यादा है, इसका मतलब क्या है, जल्दी से अटैच होगा। ठीक है, it blocks the oxygen transport by forming stable compound carbo oxy haemoglobin. It prolong inhalation may lead to death, क्योंकि होगा क्या, सेल्स को ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, सेल का डेथ स्टार्ट हो जाएगा, नेक्रोसिस स्टार्ट हो जाएगी। और यही कहानी जब बाकी सेल्स में हो रही बॉडी की तो ठीक है, पर जहां पे हार्ट सेल और ब्रेन के सेल में मतलब न्यूरॉन्स और कार्डियक टिश्यू में काम शुरू हो गया, तो अगर हार्ट में हो जाएगा तो हार्ट अटैक, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन, या फिर अगर ब्रेन में हो गया तो फिर भैया स्ट्रोक हो सकता है, कोमा हो सकता है, पैरालिसिस हो सकता है और फिर अल्टीमेटली डेथ। ठीक है, चलो आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। Lichens are important in the study of atmospheric pollution because they are, अरे लाइकेन का एग्जांपल याद करो, जब लाइकेन पढ़ती है एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है एक एल्गी और फंजाई का, तो हम पढ़ चुके हैं कि लाइकेन कहाँ ग्रो होता है, ऐसी जगह पे जहां पे पोल्यूशन क्या है, नहीं है या फिर बहुत कम है। मतलब एक इंडिकेटर की तरह काम करता है। अब देखो यही आंसर कहाँ मिल रहा है। Can grow in polluted atmosphere, नहीं, अभी ऑपोजिट बोला जा रहा है। Can readily multiply in polluted atmosphere, फिर से नहीं, नहीं ग्रो होता। अच्छा, इफेक्टिवली प्यूरिफाई द एटमॉस्फेयर, नहीं। Are very sensitive to pollutant like sulphur dioxide, बिल्कुल सही, सेंसिटिव होते तो ग्रो ही नहीं हो पाएंगे, ठीक है। और बाकी के तीन ऑप्शन तो ग्रो करवा रहा है, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ तुम्हारा, ऑप्शन नंबर डी। चलो देखो, lichen are important in the study of atmospheric pollution because they are very sensitive to pollutant like sulphur dioxide. हुआ क्लियर? चलो आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। Pollution from animal excrete and organic waste from kitchen can be most profitably minimized by। तो ये एक बात बताओ, एनिमल एक्सक्रीटा और जो ऑर्गेनिक वेस्ट है वो किस फॉर्म में जाता है? पूरा का पूरा हमारा जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है वहाँ वहाँ जाता है वो। फिर वो प्राइमरी ट्रीटमेंट होता है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है, फिर आखिरी में जो सॉलिड बच जाता है उसका क्या किया जाता है? बायोगैस बनाया जाता है, क्योंकि वही उन्होंने पूछा कि उससे कैसे प्रॉफिट कमा सकते हो, बायोगैस बना के। तो चलो देखो, storing them in underground storage tank, store नहीं करना है, अंडरग्राउंड है पर स्टोरेज टैंक नहीं है भैया, वो रिएक्टर है, वहां पे एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा और वहां से बायोगैस का फॉर्मेशन होगा, तो ये तो गलत है। Using them for producing biogas, बिल्कुल सही। वर्मीकल्चर नहीं, एंड नन ऑफ these. तो करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ? Option number B. चलो देखते हैं आगे। The distance between gene is measured by. अब बोलोगे मैम यहाँ पे तो डॉब्सन्स यूनिट भी है, मिलीमीटर इतना तो पता है, मिलीमीटर नहीं है, डॉब्सन्स यूनिट नहीं, पर आर्मस्ट्रॉन्ग भी तो मेजर कर सकते हैं। हाँ कर सकते हैं, पर अगर याद होगा तो माइक्रॉन या फिर नैनोमीटर, करेक्ट है नैनोमीटर। और उसको भी अगर और प्रिसाइजली बोलना है भाई है ना, करेक्ट ऑप्शन मोस्ट अप्रोप्रिएट, तो हम क्या यूज करेंगे? Map unit. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Attractant and rewards are required for, तो अट्रैक्टेंट एंड रिवॉर्ड वाला मतलब भैया किसी को अट्रैक्ट किया, पॉलिनेशन कर दो, पॉलिनेशन के बाद वापस क्या कर लो कि अब तुमने पॉलिनेशन करवाया है, किसने, इंसेक्ट ने पॉलिनेशन करा है, तो उसकी जगह पे उनको कुछ दे दो, कुछ क्या दे दो, नेक्टर दे दो, ठीक, या फिर जगह दे दो रहने के लिए, ठीक है। तो ये कौन से पॉल्यू पॉलिनेशन का पार्ट है? इंसेक्ट पॉलिनेशन का पार्ट है। एयर में तो ऐसा कोई झंझट है ही नहीं, वाटर में भी ऐसा कोई झंझट नहीं है, तो कहाँ पे है ये? एंटोमोफिली। देखो अब उन्होंने क्या लिखा है, उसका टेक्निकल वर्ड लिख दिया है एंटोमोफिली। कहाँ पढ़ चुके हो तुम ये? ज्यादा मोर मोस्ट बेस्ट, मोस्ट नहीं, बेस्ट एग्जाम्पल तुम्हारे एनसीईआरटी में कहाँ लिखा हुआ है इसका? फिग एंड वास्प वाला, है ना। तो चलो देखते हैं एंटोमोफिली क्या है। बेसिकली इंसेक्ट्स पॉलिनेशन है कि, कि मीडियम क्या यूज कर रहे हैं, इंसेक्ट को यूज कर रहे हैं। Insect pollinated plant provide reward as edible pollen grain and nectar as usual reward. In order to materialize and maximize pollination, flower have developed a set of attribute which are aimed at attracting the pollinators called attractants. हुआ क्लियर? चलो अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। एग अपैरेटस कंसिस्ट, अगर याद करो तो जो मैच्योर्ड एम्ब्रियो सैक है उसके नीचे जो हम बोल सकते हैं माइक्रोपाइलर एंड है वहां पे क्या होता है, एग अपैरेटस होता है। याद आया? दो क्या होते हैं, सिनर्जिड्स, पीछे होता है एग, तो वही पूछ रहे हैं, इसी को एग, एग अपैरेटस बोलते हैं। तो इसमें क्या है, एक एग है और दो सिनर्जिड्स है। सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया। तो देखो एग अपैरेटस एंटीपोडल नहीं, एग के साथ सिनर्जिड ही होता है, एक की दो, दो सिनर्जिड, तो आंसर है सी। मूव करते हैं उसके एक्सप्लेनेशन पे। Egg apparatus consist of two synergids and one egg cell lying at the micropylar end. दूसरे पे क्या होता है, एंटीपोडल, कितने, तीन, सबकी प्लॉइडी क्या रहती है, एन रहती है, और कौन से एंड पे, चलाजल एंड। आगे देखो, synergids bear prominent structure called filiform apparatus which are finger like projection. Synergid guide the path of pollen tube towards the egg, help in obtaining nourishment from the outer nucellar cell and also function as shock absorber during the penetration of pollen tube in the embryo sac. Cytoplasm of egg is inactive, rich in ribosome and con contains plastids. हुआ क्लियर? चलो आगे मूव करते हैं। इतना डिटेल में तो तुम्हारे एनसीईआरटी में बिल्कुल भी नहीं दिया है, तो चाहो तो आखिरी के चार लाइन का ले लो स्क्रीनशॉट, लिख लो कहीं पे, क्योंकि हो सकता है कि अभी इसी के ऊपर कुछ वो क्वेश्चन पूछ ले। ठीक, चलो मूव करते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Albuminous seed store their reserve food mainly in, ये तो एकदम वापस डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया। तो दो होते हैं नॉन एल्बुमिनस, एक होता है एल्बुमिनस। नॉन एल्बुमिनस कहाँ करता है, तुम्हारे कॉटिलिडन में स्टोर होता है, और एल्बुमिनस कहाँ करेगा, एंडोस्पर्म में। तो सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया। देखो, endosperm in the nutritive tissue which provide nourishment to the embryo in seed plant. Albuminous seed retain a part of endosperm as it is not completely used up during embryo development. Example wheat, maize, barley, castor, sunflower. हुआ क्लियर? आगे मूव करते हैं। Question number 9, what would happen if a mutation occurred in DNA such that the second codon of polypeptide, अच्छा दूसरा कोडॉन था पॉलीपेप्टाइड का यूजीसी, ठीक है, और 5 dash N to 3 dash N, ठीक है, was change to UAG, change हो गया यूएजी, मतलब अब उन्होंने 5 डैश एन के बारे में इतना मेंशन नहीं किया, तो इसको चाहो तो हटा दो, नहीं तो क्या होगा, कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। तो ठीक है, यूजीसी था जो किसमें चेंज हो गया, यूएजी में। अब अगर याद हो यूएजी किसका पार्ट है, तीन स्टॉप कोडॉन होते हैं, उसमें से एक कोडॉन यूएजी है, याद करवाया था। सबसे पहले तुम आओ यूएए, तुम गाओ यू ए जी, है ना, यू गा, सो यू जी ए, और फिर यू अग, बहुत बुरा गाना गाया तो उल्टी आ गई, तो यू अग यू ए जी। तो यू ए जी क्या है, स्टॉप कोडॉन। तो पूरी की पूरी प्रोसेस, जो भी प्रोसेस हो रही होगी क्या हो जाएगी, सीज हो जाएगी, रुक जाएगी। देखो जरा, अब यही ऑप्शन मैच होना चाहिए। नथिंग मतलब क्या होगा, तो एक बोल रहा है कुछ नहीं होगा, नथिंग, गड़बड़ कैसे नहीं होगा, रुक जाएगी सारी प्रोसेस, फिर भी आगे पढ़ लो।
The ribosome would skip the codon and translation would continue. नहीं, कुछ स्किप नहीं होने वाला है। आगे ट्रांसलेशन वुड कंटिन्यू नहीं होगा, कंटिन्यू बाबा रुक जाएगा। But the reading frame of the ribosome would be shifted, नहीं। Translation would stop at the second codon and no functional protein would be made. हाँ बोल सकते हैं। ट्रांसलेशन वुड कंटिन्यू, नहीं स्टॉप होगा, but the second amino acid in the protein would be different. गलत गलत गलत। ये क्या है, स्टॉप कोडॉन का पार्ट है, तो कहीं भी किसी भी जगह जहाँ स्टॉप कोडॉन आ जाएगा पूरी कहानी क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, कुछ कोई प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगी। अगर ट्रांसक्रिप्शन की बात करें तो ना ट्रांसक्रिप्शन होगा ना ट्रांसलेशन होगा। हो, हुआ इतना क्लियर? तो इसका करेक्ट आंसर है तुम्हारा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी। तो UAG is stop codon and translation would terminate at the, at that site. चलो मूव करते हैं आगे। Question number 10। Experiment by Avery, MacLeod and McCarty supported DNA as a genetic material by showing that. अब ये पूछ रहे कि बताओ इन तीनों ने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो बताने के लिए कि डीएनए क्या है, जेनेटिक मटेरियल है, कैसे शो किया था। अब अपन अपने पास क्या है, चार स्टेटमेंट है, बेस्ट स्टेटमेंट को चूज करना है, पढ़ना पड़ेगा। देखो, both protein and DNA sample provided the transforming factor, नहीं सिर्फ डीएनए नहीं किया था, प्रोटीन ने नहीं किया था, हटाओ। DNA was not complex enough to be genetic material, नहीं भैया इन्होंने तो बताया था कि डीएनए ही है, सिर्फ अकेला डीएनए है। देखो, only sample with DNA provided activity, बिल्कुल सही बोल सकते हैं। Even though DNA was molecularly simple, it provided adequate variation to act as genetic material. Genetic material तो था, अब उसमें ये इसकी ये तो बोला ही नहीं था उन्होंने, ये पूछा ही नहीं है कि वेरिएशन आया नहीं आया, ये बस पता लगाना है कि जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो protein, lipid, carbohydrate, sugars, RNA और डीएनए में से किसकी वजह से है, वो तो सिर्फ क्या था, सिर्फ डीएनए की वजह से। तो ये तो पूछा ही नहीं, अपने मन से कोई भी सेंटेंस बोल रहे हैं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ, सी। देख लेते हैं इसका explanation. These researcher were able to isolate nearly pure DNA sample. It was only these sample that provided transformation activity. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। अ प्लियोट्रॉपिक जीन, देख लो ये क्वेश्चन प्लियोट्रॉपी पे बहुत ज्यादा आ रहा है, हर एनटीए वाले पेपर में भी आया था, उसके बाद हर दूसरे, अ, जो हर दूसरा पेपर जो मॉक टेस्ट हमने डिस्कस किया उसमें भी प्लियोट्रॉपी पे बहुत क्वेश्चन है। तो प्लियोट्रॉपी मतलब एक जीन है जो दो तीन चीजें क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, सिंपल सा लॉजिक है। देखो जरा, is a gene evolve during Paleocene, नहीं। Controls a trait only in combination with another gene, नहीं। Controls multiple trait in an individual, बोल सकते हैं। Is express only in primitive plants, नहीं। तो करेक्ट ऑप्शन है सी, कि एक जीन है जो क्या कर रहा है, बहुत सारे ट्रेट्स को कंट्रोल कर रहा है। अच्छा, इसी का उल्टा क्या होता है कि एक ट्रेट बहुत सारे जीन द्वारा भी कंट्रोल होता है, याद करो उस पर भी क्वेश्चन था। चलो मूव करते हैं आगे तो देख लो इसका explanation. A pleiotropic gene regulate multiple traits characteristics in an individual. Move करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 12 पे। The law of segregation of character postulated by Mendel can be related to. अब बेसिकली वो पूछ रहे हैं कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन सबसे बेस्ट इन चारों में से किसको एक्सप्लेन करता है, तो सारा पढ़ना पड़ेगा तभी हम डिसाइड करेंगे। अच्छा, सेग्रीगेशन क्या बोलता था कि सेग्रीगेट हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है। The presence of two gene for each character in a somatic cell, a gamete receiving only one of the two homologous chromosome during meiosis, presence of both gene on the same chromosome and none of the above. तो ज्यादा करेक्ट है बोलना कि सिर्फ एक ही जीन क्या होता है, सेग्रीगेट होता है, एक वहीं रह जाता है, एक ही अगली जनरेशन में पास ऑन होता है। तो देख लो, the law of segregation characters uh, postulated by Mendel can be related to a gamete receiving only one of the two homologous chromosome during meiosis. अब बोलोगे मैम ये तो ऐसे समझ में नहीं आया, तो देखो समझो बात को। सेग्रीगेशन अगर याद होगा तो सेग्रीगेशन को मोनोहाइब्रिड क्रॉस से भी समझाया जा सकता है, ठीक है। Law of dominance and segregation को, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को समझाना पड़ेगा डाईहाइब्रिड क्रॉस से। तो चलो देख लो मोनोहाइब्रिड क्रॉस। तो पी में क्या हुआ था, कैपिटल टी कैपिटल टी मतलब प्योर लाइन थी, कैसी, डोमिनेंट की, टॉल, ठीक है। किसके साथ क्रॉस किया था, स्मॉल टी स्मॉल टी मतलब ये भी प्योर लाइन थी, कैसी थी, रेसेसिव थी, ठीक। अब इसमें से बताओ कौन सा जीन आया था आगे पास ऑन हुआ था, सिंस दोनों एक ही जैसे हैं तो कैपिटल टी ही आया था। यहाँ पे ये दोनों एक जैसे हैं तो स्मॉल टी ही पास ऑन हुआ था, हुआ क्लियर। अब बताओ ये क्या था, पेरेंटल जनरेशन, इसका जीनोटाइप क्या है, इसका जीनोटाइप दोनों सेम दिख रहे हैं इसलिए हुआ होमोलोगस और क्या है, डोमिनेंट। अब ये तो रेसेसिव में ही होता है, होमोलोगस होमोजाइगस कंडीशन में ही होता है। चलो आगे, अब ये दोनों क्या होंगे, ये दोनों मर्ज होंगे, बन जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी। ये कौन सी जनरेशन है, एफ वन जनरेशन है। अच्छा इसका जीनोटाइप बताओ, मतलब कैसा इसका जीनोटाइप है, हेटेरोजाइगस कंडीशन, ठीक। पर अगर इसका मैंने फिनोटाइप पूछ लिया कि कैसा रहेगा फिनोटाइप, तो बोलोगे मैम टॉल रहेगा क्योंकि हेटेरोजाइगस डोमिनेंट है, ठीक है। अब अगर मैं बोलूं कि आप बताओ ये कितने जीन आगे पास ऑन कर सकता है, तो बोलोगे मैम जीन तो अभी तो पढ़ा कि एक ही गैमेट आगे पास ऑन होगा, होगा तो एक, पर इसके बाद वैरायटी कितनी है, दो है। देखो भले इसके पास ये कैपिटल टी भी आगे दे सकता है और स्मॉल टी भी आगे दे सकता है, मतलब अगली जनरेशन को डोनेट कर सकता है, पर याद करना, याद रखो कि एक टाइम पे एक ही देगा। अब वो, वो तो चांस हुआ कि कैपिटल टी आ रहा है कि स्मॉल टी आ रहा है, हुआ क्लियर। और जो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है वो इसी के बारे में बात कर रहा है कि जब अगली जनरेशन की बारी आएगी तो जो पेरेंट है वो क्या करेगा, एक ही, देखो only one of the two homologous chromosome ही क्या देगा, आगे देगा। अब इसका क्या हुआ था जल्दी बताओ, इसकी हुई थी सेल्फ क्रॉसिंग या फिर सेल्फ पॉलिनेशन, यहां बना रही हूं तो capital T into Capital T small T into capital T small T, मतलब हेटेरोजाइगस इंटू हेटेरोजाइगस डोमिनेंट। अब क्या हुआ था, अब यहाँ से अब यहाँ हम प्यूनेट स्क्वायर बनाते हैं, बनाते कि नहीं, पर देखो यहाँ पे अकेला लिखते हैं, इसने दिया कैपिटल टी स्मॉल टी, वापस कैपिटल टी स्मॉल टी, तो अब ये दोनों मर्ज होकर आएगा capital T capital T capital T small T capital T small T and small T small T. तो ये सारी चीजों में, पर अगर तुम ध्यान से देखोगे इंडिविजुअली तो मैं एक ही गैमेट ले रही हूँ ना, तो यही तो बोलता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कि भले पेयर में हो पर अगली जनरेशन में तो एक ही जाएगा, दोनों पूरा का पूरा पेयर नहीं जाएगा। और अगर इन केस ये पेयर जाने लगे तो एबनॉर्मलिटी आ जाएगी। अगर ऐसी चीज ह्यूमंस में या एनिमल्स में हो गई तो बहुत बड़ी एबनॉर्मलिटी हो जाती है, जैसे डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम में क्या हुआ, एक क्रोमोसोम की कॉपी एक्स्ट्रा में आ गई है ना, तो एक मतलब मिलना था एक ही क्रोमोसोम, 21 नंबर का जो ऑटोसोम है वाला क्रोमोसोम है वो एक ही नंबर में आना चाहिए था, दो कॉपीज में आ गया। लो 21 क्रोमोसोम का जो दो कॉपी में होना चाहिए था तीन कॉपी में हो गया, तो अब ये क्या हो गया, डाउन सिंड्रोम, एबनॉर्मलिटी हुआ। क्लियर इतना? चलो आगे मूव करते हैं। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। Cyclosporin A is an immunosuppressive drug is produced by, तो याद करो ये तुम्हें याद करवाया था कि साइक्लोस्पोरिन कैसे याद रखोगे, स्पोरिन से, एस्पोरिन से है ना, मतलब इस जहां से इसको ऑब्टेन किया उसमें भी क्या आना चाहिए, स्पोरिन वर्ड आना चाहिए। अब देख लो जैसे तो क्या आखिरी में दिख रहा है तुमको ऑप्शन, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, ऐसे ही याद करना है कुछ कुछ शॉर्ट ट्रिक्स है। तो इसका तो सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया, स्ट्रेट अवे क्वेश्चन तुम्हारे बोर्ड में भी आया था, वही का वही उठा के पूछ लिया उन्होंने। ठीक, चलो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं, होमोलोगस स्ट्रक्चर। तो जैसे ही होमोलोगस वर्ड आया क्या याद आता है कि स्ट्रक्चर में जो हो सेम, जिनका फंक्शन हो अलग। ठीक, Among organism provide evidence for evolution in that these structure are, लो अभी बोल दिया वापस डायरेक्ट क्वेश्चन कि स्ट्रक्चर में क्या रहे, ये सेम रहे और फंक्शन में क्या रहे, डिफरेंट रहे। तो देखो जरा क्या सही व सबसे सही फिट हो रहा है। Different in different animal but are modification of the same basic structure. Same basic structure ठीक है पर फंक्शन अलग, ये मेंशन करना इंपॉर्टेंट है। Similar in function but but of different basic structure, नहीं, होमोलोगस है, एनालोगस नहीं। All shown in fossil record नहीं, all produce by same gene नहीं। ज्यादा बेटर फिर बोल सकते हैं हम ए वाला जा रहा है कि ठीक है डिफरेंट है डिफरेंट एनिमल में, मतलब ये हो सकता है ये, ये जो स्टेटमेंट है इन कंटेक्स्ट बोला जा रहा हो फंक्शन के लिए, पर स्ट्रक्चर सेम है, तो ये हम बोल सकते हैं। अब देखोगे टेक्निकली देखोगे तो तुम ये नहीं बोल सकते क्वेश्चन गलत है या ऑप्शन गलत है, ऑप्शन गलत नहीं है, तुमको इन चार में से बेस्ट चूज करना है। हुआ क्लियर? तो चलो मूव करते हैं आगे।
तो देख लो एक बार, homologous structure are the structure of different organism which have similar basic structure but different function. Such organism have evolved from common ancestor. तो बहुत बार क्वेश्चन कॉमन एंसेस्टर के नाम पे भी आता है। अब याद करो हम पढ़ चुके हैं जहां पे कॉमन एंसेस्टर और अलग-अलग क्या करने लगे वो फंक्शन, तो कैसा एवोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, डाइवर्जेंट एवोल्यूशन। तो हो सकता है अगली बार क्वेश्चन में ऑप्शन में जब तुम देखो तो डाइवर्जेंट एवोल्यूशन भी लिखा हुआ हो, तो अगर डाइवर्जेंट एवोल्यूशन भी लिखा है तो भी सही है। आगे for example thorns and tendrils are modified stem but perform different function. Thorns are used to check transpiration and grazing, whereas tendril are used for support and attachment by climbing plants. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 15। The new strand of bacteria produced by biotechnology in alcohol industry is, ये वापस डायरेक्ट क्वेश्चन है कि बताओ जो बैक्टीरिया न्यू स्ट्रैंड बनाया जा रहा है, जो यूज किया जा रहा है अल्कोहल इंडस्ट्री में। अब तुम बोलोगे मैम इसमें तो सैक्रोमाइसिस सर्विसी होना चाहिए, इसको तो ब्रूअर्स यीस्ट भी बोलते हैं। हाँ बोलते हैं, पर पूछा है नए स्ट्रैंड के बारे में, याद रखना है। तो कौन सा है तुम्हारा? स्यूडोमोनास प्यूटिडा। एक छोटी सी लाइन लिखी है तुम्हारे एनसीईआरटी में, बस उसी से उन्होंने उठा के क्वेश्चन पूछ लिया। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 16। The following structure are analogous from the evolutionary point of view except. अब वो बोल रहे हैं कि जो स्ट्रक्चर नीचे दिए हुए हैं वो जनरली एनालोगस है इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से, इस बस एक ऑप्शन के अलावा। तो मुझे ये बताओ एनालोगस का मतलब क्या होता है कि जो क्या हो फंक्शन में सेम हो पर स्ट्रक्चर उनका अलग-अलग हो। तो बेसिकली तुमको क्या करना है कि चार में से जिनका फंक्शन सेम हो और स्ट्रक्चर अलग-अलग निकले वो निकले वो तुम्हारा आंसर नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन क्या बोल रहा है एक्सेप्ट, ठीक है, मतलब जो एक ऐसा ऑप्शन होगा जो बेसिकली होमोलोगस ऑर्गन की तरफ इंडिकेट कर रहा होगा वही तुम्हारा आंसर है। तो चलो देखते हैं, sting of scorpion and honey bee. अच्छा एनालोगस क्या होता है फिर से बताओ। एनालोगस जिनका स्ट्रक्चर अलग हो फंक्शन सेम हो। तो sting of scorpion and honey bee दोनों डिफेंसिव मैकेनिज्म के लिए यूज कर रहे हैं, तो फंक्शन तो भैया सेम हो गया, तो ये तो एनालोगस ऑर्गन है, हटाओ इसे। Wing of an owl and wing of butterfly, दोनों विंग्स उड़ने में ही मदद कर रहे हैं, मतलब फंक्शन में सेम है स्ट्रक्चर में अलग है, मतलब ये है एनालोगस ऑर्गन। पूछा है एनालोगस ऑर्गन के अलावा, हटाओ इसे। Spine of cactus and quills of porcupine, तो कैक्टस मतलब कैक्टस का स्पाइन हो या फिर पॉर्क्यूपाइन या क्विल, पॉर्क्यूपाइन के क्विल्स हो, दोनों क्या कर रहे हैं प्रोटेक्शन, फंक्शन सेम है स्ट्रक्चर एकदम ही अलग, पर ये है क्या एक एनालोगस ऑर्गन। तो इस लॉजिक के अकॉर्डिंग तो ऑप्शन डी बच गया। फिर भी देख लेते हैं क्या बोल रहा है, tendril of bee and spine of barberry. तो अगर तुम ध्यान से देखोगे कि दोनों का जो ओरिजिन होता है स्ट्रक्चर है वो सेम, फंक्शन अलग कर रहे हैं। ऊपर के तीन में फंक्शन सेम है स्ट्रक्चर अलग है, नीचे वाले ऑप्शन में स्ट्रक्चर सेम है फंक्शन अलग है, नीचे वाला ऑप्शन एक होमोलोगस ऑर्गन है।
देख लो, analogous organ have similar function but different origin. Option 1, 2 and 3 are the example of analogous organ, whereas tendril of pea and spine of barberry are example of homologous organ. अच्छा, यहीं से क्वेश्चन आया, बताओ एनालोगस ऑर्गन किस टाइप के एवोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? कन्वर्जन। ठीक, चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Which of the following assist in determining the sex by examining the cell from the amniotic fluid? पूछ रहे बताओ इन चारों में से किसको देके हम बता सकते हैं कि जेंडर क्या है एमनियोटिक फ्लूइड, मतलब फीटस का क्या जेंडर है। तो अगर याद होगा ये तुम्हारा लिखा हुआ है जो चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर नंबर 4 में, और थोड़ा सा जेनेटिक्स में भी मेंशन है। तो ये याद रखना है कि बार बॉडी के प्रेजेंस से हम बता सकते हैं कि जेंडर क्या है। देखो अगर बार बॉडी दिख रही है, मतलब अच्छा पहले ये बताओ बार बॉडी कब दिखती है? जब दो एक्स क्रोमोसोम हो तो एक बार बार, एक बार बॉडी प्रोड्यूस होती है। दो एक्स क्रोमोसोम मतलब सीधा सा लॉजिक कि क्या है वो जेंडर, फीमेल। तो अगर बार बॉडी दिख रही है मतलब जो जेंडर क्या है, फीमेल का। अगर बार बॉडी नहीं दिख रही मतलब एक एक्स है एक वाई है, तो मतलब क्या हुआ, मेल होगा। ठीक, देख लेते हैं इसका explanation. Female have X X chromosome, presence of Barr body indicate female child, where absence of Barr body indicate male child. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 18 पे। Which of the following gene were introduced in cotton to protect it from cotton bollworm? तो ये तो भैया डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया, कौन सा है तुम्हारा? Cry one A C, cry two A B. Move करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। How many base pair are found in haploid genome of human? वापस स्ट्रेट अवे क्वेश्चन, बुक का क्वेश्चन पढ़ चुके हम। Salient features of human genome project में पहली ही लाइन शुरू होती है जहां पे गोल्स लिखा था ना, वहां भी ये मेंशन्ड है। तो क्या है तुम्हारा आंसर? 3.3 point three into ten to the power nine base pairs. इसी का यूज करके हम डिप्लॉइड का आइडिया लगा लो, डिप्लॉइड को उठा के मल्टीप्लाई कर दो किससे, तुम्हारे जीरो पॉइंट थ्री फोर जो डिस्टेंस है नैनोमीटर दो बेसिस के बीच में, और आ जाएगा आंसर तुम्हारा कि एक डीएनए की लेंथ कितनी, 2.2 मीटर। हुआ क्लियर? चलो आगे मूव करते हैं। चलो एक बार एक्सप्लेनेशन फिर भी देख लेते हैं। The number of base pair found in the haploid genome of human is 3.3 into ten to the power 9 base pair. हुआ क्लियर? क्वेश्चन नंबर 20 पे देखते हैं क्या बोल रहा है। Which one of the following condition though harmful in itself is also a potential saviour from a mosquito borne infectious disease? वो बोल रहा है चार नीचे के जो चार ऑप्शन है उसमें से दो सारे हार्मफुल है, बट वो एक पर्टिकुलर कंडीशन जो मॉस्किटो से पैदा होने वाली जो बीमारी, मॉस्किटो के कारण जो बीमारी फैलती है उससे प्रोटेक्ट कर सकती है। तो ये तो सीधा सीधा लॉजिक है। याद करो हम नेचुरल सिलेक्शन में भी पढ़ चुके हैं, फिर उसके बाद जेनेटिक्स में भी पढ़ चुके हैं, दो बार जेनेटिक्स में अलग अलग जगह पढ़ा हुआ है कि अगर किसी इंसान को क्या है सिकल सेल एनीमिया या सिकल सेल ट्रेट, तो उसके आरबीसी का शेप कैसे हो जाएगा, सिकल जैसा, क्रीसेंट जैसा शेप हो जाएगा। सिंस शेप ऐसा हो गया तो आरबीसी के अंदर जगह ही नहीं बची, आरबीसी के अंदर जगह ही नहीं बची तो भैया मलेरिया का जो पैथोजन है जिसका नाम प्लाज्मोडियम है वो रहेगा कहाँ पे? तो ये हम बोल सकते हैं ना, तो कि अब ये हमें पता है कि अगर किसी को सिकल सेल ट्रेट हो गया तो उसको मॉस्किटो बॉर्न डिजीज जो मलेरिया है वो नहीं हो सकता। एक तरीके का क्या है, नेचुरल सिलेक्शन है, नेचुरल प्रोटेक्शन है, ठीक। अब यही पूछ रहे कि बताओ इन चारों में से कौन सी वो बीमारी है जो इनडायरेक्टली क्या करेगी, पोटेंशियल सेवियर मतलब बचाएगी उस पर्टिकुलर इंसान को मच्छर से फैलने वाली बीमारी से। तो ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया, बहुत बार आ चुका है। कौन सा है? सिकल सेल एनीमिया, ठीक है, बाकी तो कोई ऑप्शन है नहीं। चलो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। A sickle cell anemia affected person is more resistant to mosquito borne infectious disease such as malaria because the sickle cell shape RBC are hostile to the protozoa plasmodium. Hostile का मतलब है कि आरबीसी के अंदर प्लाज्मोडियम रह ही नहीं पाएगा, क्योंकि प्लाज्मोडियम कैसा है, एक एंडोपैरासाइट है। हुआ क्लियर? चलो आगे मूव करते हैं। Question number 21, daily oral contraceptive pill is. अब ये अपन को याद रखना है, ये तुम्हारे चैप्टर नंबर 4 में दिया हुआ है। अलग अलग मेथड्स इनफर्टिलिटी को ट्रीट करने वाले मेथड। देखो अब ये तुम्हारा इस मॉक टेस्ट के बाद एक टास्क हुआ, चैप्टर नंबर 4 उठाओ और जितने भी मेथड्स है शॉर्ट फॉर्म और उनके लॉन्ग फॉर्म दोनों बैठ के याद करो अगर याद नहीं किया है तो। दूसरा natural methods of contraceptive pills, अब नेचुरल, उसमें नेचुरल भी आ गया, केमिकल भी आ गया, हार्मोनल भी आ गया, सर्जिकल भी आ गया, ये चारों अपन को पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि इसी पे कुछ ना कुछ हर मॉक में कोई ना कोई एक क्वेश्चन तो आ ही रहा है। कभी गिफ्ट पे आ जाता है, कभी जिफ्ट पे आ जाता है, कभी आईयूआई पे आ जाता है और कभी कभी तो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड पे आ जाता है। तो पूछ रहे इन चारों में से कि बताओ कौन सा डेली, मतलब जो डेली खाने वाला है ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है। तो ये अपन को याद रखना है कि माला डी और माला एन, ठीक। मूव करते हैं आगे। What is the role of copper ion in intra uterine device? देखो फिर से वही क्वेश्चन, उसी चैप्टर में से निकला हुआ क्वेश्चन। तो अगर याद होगा कि कॉपर आयन क्या करता है, बेसिकली स्पर्म की जो मोटिलिटी मतलब स्पीड है या मूवमेंट है उसको रोक देता है, है ना। तो वही अपन को देखना है। तो और उसकी फर्टिलाइजेशन पावर को भी सप्रेस कर देता है। तो ये तो हम डायरेक्ट याद कर चुके कि कॉपर आयन ये काम करता है, इसीलिए कॉपर टी का यूज करते हैं या बहुत बार इम्प्लांट्स भी लगाए जाते हैं स्किन के नीचे, तो जो क्या रिलीज करते हैं, कॉपर आयन रिलीज करते हैं। तो रिजल्ट ये होगा कि स्पर्म आएँगे तो जरूर अंदर, पर उनकी मोटिलिटी लो हो जाएगी या फिर उनकी फर्टिलाइजेशन पावर बहुत कम हो जाएगी। तो ये तो सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया, सीधा सीधा आंसर हुआ। पिछले वाले मॉक टेस्ट में कॉपर टी के नाम से सेम क्वेश्चन पूछा था, बस लैंग्वेज अलग थी। देखो तो इसका सीधा सीधा आंसर है क्या, suppress the motility and fertilization capacity of sperm. बाकी भी देख लेते हैं, make the uterus unsuitable for implantation. नहीं भैया, किसी को भी देख, समझो बात को, इम्प्लांटेशन मतलब फर्टिलाइजेशन हो गया और यहाँ पे जो जिसको हम बोलते हैं कि अगर कोई कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है, मतलब फर्टिलाइजेशन को रोकना। अब कैसे रोकोगे कि स्पर्म एंड ओवम को फ्यूज होने से बचा लो या रोक लो, तो यही काम कर रहा है। आगे इंक्रीज फेगोसाइटोसिस ऑफ स्पर्म। अब वहां पे कहां से फेगोसाइटोसिस होने लगा, वो तो जगह ही है जो फीमेल की बॉडी अलाउ कर रही है स्पर्म को यहां से वहां जाने के लिए। अब वहां तुम फेगोसाइटोसिस करवाओगे, नया नया Biology बनाओगे। अच्छा, make service cervix hostile to sperm, नहीं, सारी कहानी कहाँ हो रही है कि जो स्पर्म है, देखो बात समझो, इसको इसलिए नहीं कर सकते, अगर यही प्रोलॉन्ग चलता रहा ना तो इनफर्टिलिटी कॉज हो जाएगी। इसलिए जो स्पर्म अंदर आए हैं उनको क्या करना है, उनको मोटा, उनकी मोटिलिटी को रोक देना है, उनकी फर्टिलाइजेशन पावर क्या करनी है, कम करनी है। मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 23, withdrawal of which of the following hormone is the immediate cause of immediate cause of menstruation, मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए कौन सा हार्मोन बंद हो जाता है तब मेंस्ट्रुएशन आता है। तो अगर याद होगा तुमको कि जब ग्राफियन फॉलिकल मैच्योर होता है, उसमें से ओवम रिलीज हो जाता है, उस टाइम जो ग्राफियन फॉलिकल, जो एम्प्टी ग्राफियन फॉलिकल, उसको हम बोलने लगते हैं क्या, कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक। अब वो कौन सा हार्मोन रिलीज करता है, प्रोजेस्टेरॉन, जो क्या है, एक प्रेगनेंसी हार्मोन है, मतलब प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए वो हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है। अब हुआ क्या, ओवम तो रिलीज हो गया, यूट्रस इस उम्मीद में बैठा है कि इस बार आएगा फीटस, होगा इम्प्लांटेशन, बहुत अच्छे से सब माहौल बनाया जाए, एंडोमेट्रियम की लेयर को और थिक किया जाए किया जाए, उसको थोड़ी ना पता है कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है। बस यूट्रस को पता चल गया अरे फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है, उस कॉर्पस ल्यूटियम को भी पता चल गया कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है, इतनी जो 15 दिन से मेहनत की एफएसएच की मदद से सब फ्लॉप हो गई। तो अब क्या किया जाए, ये जो प्रोजेस्ट्रॉन कॉर्पस ल्यूटियम निकाल रहा है उसको बंद कर दो। जैसे ही प्रोजेस्ट्रॉन बंद हो गया, कॉर्पस ल्यूटियम ने बोला अच्छा जो तैयारी कर रहे थे रोकना है, रोक दो, और जो तैयारी की है उसको उठा के बॉडी के बाहर फेंक दो। तो ये इसी को तो बोलते हैं मेंस्ट्रुअल ब्लड, और क्या बोलते हैं। तो वही पूछ रहे हैं कि बताओ मेंस्ट्रुएशन के लिए या मेंस्ट्रुएशन को करवाने के लिए कौन सा हार्मोन बंद करना पड़ेगा। तो सीधा सा लॉजिक है जिसका नाम है प्रेगनेंसी हार्मोन, जो है प्रोजेस्ट्रॉन, उसको रोक दो। जैसे ही वो रोक दोगे तो क्या हो जाएगा, मेंस्ट्रुएशन। क्योंकि एफएसएच क्या कर रहा है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, वो तो फॉलिकल स्टिमुलेट कर रहा है, मतलब ओव्यूलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ईस्ट्रोजन वापस ओव्यूलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। प्रोजेस्ट्रॉन वो हार्मोन है जो क्या करता है, प्रेगनेंसी को मेंटेन करता है, ठीक। अब प्रेगनेंसी को मेंटेन कैसे किया जा सकता है, एंडोमेट्रियम लेयर को और थिक बनाते चलो और अच्छे से जो फीटस है उसको होल्ड करके रखो। अब यहाँ तो फीटस ही नहीं है, इम्प्लांट ही नहीं, इम्प्लांट क्या, फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुआ है, तो इतनी तैयारी किसके लिए कर रहे हो, हटाओ इसे, ठीक। चलो देखते हैं इसका explanation. Progesterone hormone which is secreted by the corpus luteum in the ovary is responsible to stop ovulation during pregnancy, ठीक, and fixes the fetus to, to the uterine wall, facilitate placenta formation and control the fetus development in uterus. In this hormone is withdrawn, then fixation of fetus to uterine wall will not take place.
Formation of placenta will also not take place. Ovulation start from the ovary and hence in human female menstruation start. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 24. The mammal <clears throat> can thrive in Antarctica on one hand and in Sahara Desert on the other. बोल रहे हैं जो मैमल है वो सहारा डेजर्ट में भी मिल रहा है, एकदम गर्म जगह भी मिल रहा है, और एंटार्क्टिका में परमाफ्रॉस्ट रीजन में भी मिल रहे हैं। हाँ भैया मिलेंगे, क्योंकि मैमल क्या है, एक वार्म ब्लडेड ऑर्गेनिज्म क्या है, और वो एक रेगुलेटर है। एक और न, नाम बताओ उसका क्या है, वो होम्योथर्मिक है, जो होम्योस्टैसिस करता है by thermo regulation and osmo regulation. ठीक, अब पढ़ लेते हैं बच्चा question. This success of mammal is largely due to the fact that they are, क्या है, अभी तो बोल दिया, एक नाम बोल दिया, वही आंसर है। क्या है आंसर? रेगुलेटर्स। हुआ क्लियर? ना पार्शियल रेगुलेटर ना कन्फॉर्मर, क्योंकि सिर्फ जो कन्फॉर्मर है वो क्या हुआ, कन्फॉर्मर मतलब कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिज्म, मतलब पोइकिलोथर्मिक, वो थोड़ी ना, हम तो होम्योथर्मिक है। चलो देख लेते हैं अगला question, question number 25। Sex is determined in human being. अरे अब ये पूछ रहा है कि बताओ सेक्स कब डिटरमाइन होगा ह्यूमन बीइंग, किसके द्वारा डिटरमाइन हो रहा है, ये नहीं क्वेश्चन है, किसके द्वारा होता है तो एक्स वाई मेल डिटरमाइन करता है कि अगले वाली जनरेशन का जेंडर क्या रहेगा। पूछ रहा है कि किस स्टेट पे सेक्स डिटरमाइन होता है, तो भैया फर्टिलाइजेशन पे, क्रोमोसोम पे डिपेंड रहेगा। <clears throat> सपोज करो कि एक तरफ से आए 23 क्रोमोसोम, एक तरफ से आए 23 क्रोमोसोम, इस तरफ से आ रहे 22 क्रोमोसोम प्लस एक्स, इस तरफ से आ रहे 22 chromosome plus X, X X आ गए, फीमेल हो गया। अगर यहां से एक्स आ रहा है, वहां से वाई आएगा तो बन गया मेल। ठीक, मतलब कौन से मोमेंट पे, फर्टिलाइजेशन पे। समझो बात को। अब तुम बोलोगे मैम पर बुक में तो लिखा है कि end of third trimester, uh, gender reveal होता है। देखो समझो बात को, जेंडर रिवील हो रहा है मतलब जेंडर एक्सटर्नल जेनिटेलिया, ये सारा फॉर्मेशन थर्ड ट्राइमेस्टर के एंड में हो रहा है, पर पहले से सेल ने डिसाइड कर लिया कि इसको बनाना क्या है। ये कब हुआ था कि कौन सा क्रोमोसोम आया, मतलब बना कब, फर्टिलाइजेशन के टाइम पे। हुआ क्लियर? तो बाय ओवम, ओवम अकेला नहीं डिसाइड करेगा। अ, 40 डे आफ्टर फर्टिलाइजेशन नहीं, at the time of fertilization हाँ, 7 to 8 week when genital, genitals differentiate in fetus. देखो इस टाइम में हमें समझ में आएगा कि जेंडर क्या है बेबी का, ठीक, तुमको नहीं आएगा पर जो सोनोग्राफी कर रहा है उसको पता चल जाएगा। दो इंडिया में बताना इलीगल है, अलाउड नहीं है, है ना, फीमेल फीटिसाइड हो जाता है, इसलिए वापस पर कब वो पूछ रहे कि डिटरमाइन कब किया जाता है कि क्या बनेगा, फर्टिलाइजेशन के टाइम पे। हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं आगे। A pair of X chromosome is present in the female, whereas X and Y chromosome are present in the male. There is an equal possibility of fertilization of the ovum. Female gamete con-, uh, containing pair of X chromosome With the sperm carrying either X or Y chromosome. If ovum fertilized with a sperm carrying X chromosome, the zygote develop into the female offspring and the fertilization of the ovum with sperm carrying Y chromosome results into the male offspring. On the basis of this, it is evident that only sperm play an important role to determine the sex of a child. समझ लो ये क्वेश्चन तुम लोग क्या करोगे कि बाय ओवम तो हटा दोगे 40 डे आफ्टर फर्टिलाइजेशन, तुम बस ये देखोगे, ऐसा बोलोगे हाँ चार चार ये और आखिरी वाला ट्राइमेस्टर में हाँ ये जेनिटल्स फॉर्म और तुम बाकी भी नहीं देखोगे, सिर्फ इतना देखोगे और बोलोगे हाँ जहां पे एक्सटर्नल जेनिटेलिया बन गया तो हम बता सकते हैं कि मेल है या फीमेल है। पूछा ही नहीं है ये, ये थोड़ी ना बोल रहे कि बताओ जेस्टेशन के दौरान कौन से स्टेज में हम उसको देख के बता सकते हैं कि कौन सा जेंडर है, ये पूछा ही नहीं। पूछा है कि डिटरमाइन कौन कर रहा है, कि किस जगह वो डिसाइड हो जा रहा है कि मेल होगा कि फीमेल होगा, वो तो क्रोमोसोम पे डिसाइड रहेगा ना। और क्रोमोसोम अब यहाँ पे उन्होंने अगर बेटर ऑप्शन है स्पर्म दिया होता तो हम स्पर्म पे जाते, पर अब वही है चारों में से बेस्ट ऑप्शन चूज करना है, तो जब फर्टिलाइजेशन पे जो आएगा क्रोमोसोम वही खुद को एक्सप्रेस करेगा। अच्छा क्वेश्चन है, हुआ क्लियर? बहुत क्लोज रिलेटेड क्वेश्चन है, गलत कराएंगे मेजॉरिटी स्टूडेंट्स, गलत कराएंगे क्योंकि पढ़ेंगे ही नहीं पूरा क्वेश्चन, इसीलिए बोलती हूँ कीवर्ड को क्या करना है, अंडरलाइन करना है। अब अंडरलाइन नहीं कर सकते तो लिखते सकते हो। चलो आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। Best way to preserve the wild life is, अरे बेस्ट वे दो तरीके हम पढ़ चुके हैं कंजर्वेशन के, इन सीटू एक्स सीटू। सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है, इन सीटू, जहां पे वो रह रहे हैं वहीं उनको बचा दो, क्योंकि उनके साथ पूरा का पूरा इकोसिस्टम ही बच जाएगा। तो वही देखना है। टू किल द प्रेडेटर नहीं, एक्लिनाइज एनिमल नहीं, टू प्रिजर्व नेचुरल हैबिटेट बिल्कुल सही, ऑप्टिमाइज ब्रीडिंग हैबिट नहीं, सी इन सीटू कंजर्वेशन। हुआ clear? Wild life conservation is the practice of protecting wild plants and animal species in their natural habitat. Move करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 27 पे। Semen is a constituent of seminal plasma with, अरे सेमाइनल प्लाज्मा में तो, तो फ्लूइड हो गया जिसमें फ्रक्टोज है, उसके बाद कैल्शियम है और कुछ एंजाइम्स है। मेन क्या है, स्पर्म, वो कौन बोलेगा? तो बस ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका आंसर है स्पर्म। तो सीमेन और seminal fluid is an alkaline fluid that contains spermatozoa embedded in seminal plasma. Semen is ejaculated by male reproductive system during orgasm. हुआ क्लियर? अब याद रखना अकेले स्पर्म के बस का कुछ नहीं होता, अगर अल्कलाइन मीडियम नहीं बनेगा, अगर कैल्शियम नहीं होगा, अगर फ्रक्टोज नहीं होगा, अगर एंजाइम्स नहीं होंगे, कोई कुछ नहीं कर सकता, ठीक। इसीलिए अच्छा ये जल्दी बताओ, इसी से क्वेश्चन आ सकता है, एक आया भी था मॉक टेस्ट में कि ये तीनों कहाँ कहाँ से बनते हैं। तो, तो तीन ग्लैंड्स है जिसको हम क्या बोलते हैं, एसेसरी ग्लैंड्स है ना, जिसमें आता है तुम्हारा bulbo urethral gland, prostate gland और एक और सेमाइनल वेसिकल। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। वापस तुम अगर ध्यान से देखोगे तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का सीक्वेंस, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का सीक्वेंस, स्पर्मेटोजेनेसिस, ऊजेनेसिस, फिर अगर और बात करो तो माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, मतलब चैप्टर नंबर टू में जहां पे reproduction in flowering plant, microsporogenesis, megasporogenesis, सब कुछ इस, इस पर्टिकुलर टॉपिक में बहुत इन डिटेल क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 28। The term living fossil refer to, अब बोला जा रहा है लिविंग फॉसिल है। अगर याद होगा पिछले ही इसमें मैंने कनेक्टिंग लिंक पे जिसपे एक क्वेश्चन आया था, तो कनेक्टिंग लिंक भी था और वहां बताया था कि हॉर्स शू क्रैब एक कनेक्टिंग लिंक तो है, साथ में एक लिविंग फॉसिल भी है, मतलब उसके साथ वाले सब निपट गए, निपट गए मतलब एक्सटिंक्ट हो गए, बस वो अकेला मेंबर बचा हुआ है, तो वो क्या बन गया, लिविंग फॉसिल। ठीक, तो जिसमें हॉर्सशू क्रैब के बारे में डिस्कस किया था। अब बताओ इससे जो बेस्ट आंसर जो सूट करेगा उसको हम सिलेक्ट करेंगे। Life like fossil well preserved in amber, नहीं भैया लिविंग फॉसिल जिंदा है, एम्बर में कहां स्टोर कर रहे हो। Fossil form from a living animal, fossil बनने लगा एक लिविंग एनिमल से, नहीं वो जिंदा है, जिंदा है, ठीक है। बस ये अलग बात है कि उसके जो साथ वाले लोग थे वो सारे एक्सटिंक्ट हो गए, सिर्फ वो अकेला स्पीशीज बचा हुआ है। Living animal which is about to the fossilized, नहीं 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 फॉसिलाइज नहीं हो रहा है। Living organism showing some very primitive character, बिल्कुल सही, जो उसके साथ पुराने बाबा आदम जमाने वाले एंशिएंट लोग थे सब निकल गए। अब ऐसा टेक्निकली ऐसा बोले तो हम बोल सकते हैं कि क्रोकोडाइल भी लिविंग फॉसिल है, है नहीं, पर देखो दे, अगर सोचो जरा तो, या फिर जो बड़ी बड़ी जो कोमोडो ड्रैगन हो गई, ये भी हम बोल सकते हैं लिविंग फॉसिल है, है नहीं, वापस सो, सो, सोचने के लिए बोल रहे हैं, क्योंकि उनके साथ वाले मेंबर कौन थे, जल्दी बताओ, डायनासोर, वो तो चले गए सब, वही अकेली बच गई है, है ना। तो ऐसा बोल सकते हैं, पर ज्यादा अपन को करेक्ट सिर्फ कुछ कुछ ही अपन को लिविंग फॉसिल और कनेक्टिंग लिंक्स पढ़नी है। अब इससे टास्क 2 तुम्हें क्या मिलता है इस मॉक टेस्ट के बाद कि वापस major top 10 living fossil की लिस्ट निकालो, टॉप 10 कनेक्टिंग लिंक की लिस्ट निकालो और बैठ के याद करो, ठीक, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो किसी लिविंग फॉसिल के बारे में भी पूछा जा सकता है, या फिर कनेक्टिंग लिंक और लिविंग फॉसिल को मिक्स करके दे देंगे और बोलेंगे find the odd one out, ठीक, पर उसके लिए नॉलेज होना चाहिए, इसलिए बैठ के क्या करोगे, दूसरा टास्क दिया है आज के आज बैठ के याद करोगे उसको। देखो तो living fossil showing some very primitive character, बिल्कुल सही। ओके, देखते हैं इसका explanation. Living fossil is a living species of that appear to be similar to a species otherwise known only from fossil without having any close relative, living relative. हुआ क्लियर? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। Which of the following set include bacterial disease. अब याद करो ये पूरा एनसीईआरटी के ही एग्जाम्पल, मैंने कहा था ना तुम्हारे एनटीए वालों को कुछ अलग प्यार है एनसीईआरटी के एग्जाम्पल से और एनसीईआरटी के डायग्राम से। अगर डायग्राम आया तो एनसीईआरटी का ही आएगा। तो देखो कुछ क्वेश्चन तो पहले से ही लीक्ड है कि एनसीईआरटी के डायग्राम आएंगे, उसी का लेबल आएगा, वही क्वेश्चन पूछेंगे, और जो एग्जाम्पल्स है वो भी एनसीईआरटी के पूछेंगे, उसके एक क्वेश्चन इधर उधर नहीं होगा। तो देखो ये तुम पढ़ चुके हो कि टेटनस, टाइफॉइड और टीबी क्या है तुम्हारे बैक्टीरियल डिजीज हैं। बाकी सब में स्मॉल पॉक्स, मीजल्स हो गया, नन ऑफ the above तो खैर आंसर नहीं है, वो दोनों में क्या है तुम्हारे वायरसेस हो गए, ठीक। तो tetanus, typhoid and tuberculosis are bacterial disease. अब याद करना है, याद करवाया था, भूल गए हो तो लिख लो वापस। इससे क्या समझ में आता है, एक और टास्क, चैप्टर नंबर 8 खोलोगे इस चैप्टर के बाद और क्या करोगे, डिजीज कौन सी कैटेगरी में आ रहा है और उसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म, इतना लिख के आज के आज याद कर लो, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो कुछ भी पूछा जा सकता है इसी टाइप का, ठीक है। तो दो टास्क मिल गए, तो वो आज के आज खत्म कर लेना है। तो देखो जरा, tetanus is caused by Clostridium tetani, typhoid is caused by Salmonella typhi and tuberculosis is caused by Mycobacterium tuberculosis. हुआ क्लियर? मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 30, The polymerase enzyme used in PCR is, वापस वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन, 12th board का भी क्वेश्चन है कि क्या खासियत थी पीसीआर में, कौन सा पॉलीमरेज यूज करने की। तो हमें पता है कि पीसीआर में कैसा पॉलीमरेज यूज करना है, जो एक थर्मोस्टेबल हो, जो हाई टेम्परेचर टॉलरेट कर सके। उसका एग्जाम्पल क्या है, थर्मस एक्वेटिकस से ऑब्टेन जो पॉलीमरेज है, जिसको क्या बोलते हैं, टैक पॉलीमरेज। ये तो सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया भैया, देख लो। The enzyme used in PCR is Taq polymerase. Taq polymerase isolated from bacteria Thermus aquaticus will remain active during high temperature, usually amplified DNA segment up to 2 kb. हुआ क्लियर? मूव करें अगले क्वेश्चन पे। Question number 31, BT cotton is not, not बोला है, सेम क्वेश्चन एक बार हम और, एक बार और मॉक टेस्ट में सॉल्व कर चुके हैं, वापस वही का वही क्वेश्चन आ गया। ये पूछ रहा है बताओ बीटी कॉटन क्या है क्या नहीं है, तो नहीं पे करो अंडरलाइन। अब तुम लोग नहीं कर सकते तो ध्यान से इस काम करने से उंगली लगा लेना अपनी स्क्रीन पे, ठीक है, और फिर सॉल्व करना नीचे के, ठीक। चलो सही होना चाहिए, फिर भले स्क्रीन को ऐसे टच करना पड़े या कॉपी में लिखना, कॉपी में नहीं पेज में लिखना पड़े, क्वेश्चन सही होना चाहिए। देखो और जीएम प्लांट वो तो है, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट तो है, पूछा है नॉट तो हटाओ इसे। इंसेक्ट रेजिस्टेंट वो भी है, बनाया ही गया तीन चीजों से रेजिस्टेंट बनाने के लिए, तो हटाओ इसे। अब बैक्टीरियल जीन एक्सप्रेसिंग सिस्टम है भैया, बीटी क्या, बैसिलस थुरिंजिएंसिस, उसी का तो जो क्राई प्रोटीन है वो एक्सप्रेस करने वाला सिस्टम है उसमें, पूछा है नहीं, हटाओ। इस लॉजिक से तो आखिरी वाला ऑप्शन बचा, फिर भी देख लेते हैं। रेजिस्टेंट टू ऑल पेस्टिसाइड, भैया सारे पेस्टिसाइड से वो रेजिस्टेंट नहीं है, सिर्फ इंसेक्ट से, वो भी एकदम लिमिटेड तीन जीनस वाले, ठीक। चलो तो देख लेते हैं इसका answer, resistant to all pesticide. अब देख लेते हैं explanation. BT cotton is a genetically modified plant, जिसको जीएम प्लांट बोला है। Their gene have been altered by BT toxin that is produced by a bacterium called Bacillus thuringiensis. BT toxin gene has been cloned from the bacteria and are expressed in plants to provide resistance to insects. Some strain of Bacillus thuringiensis produce protein that kills certain insects like Lepidopterans, Coleopterans and Dipterans. BT cotton is made resistant to certain taxa of pest only. Certain taxa, पूरा का पूरा नहीं, वहां all लिखा हुआ था. It is quite likely that in future some other pest may infest these BT cotton plants. हुआ क्लियर? चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32।
सिंगैमी मींस, तो ये तो सीधा सीधा दूसरा शॉर्ट वर्ड है, अगर बोलना है कि fusion of gametes, fusion of gametes की जगह पे अगर ये वर्ड बोलना है, तुम्हारी बुक में एज it is statement लिखा हुआ है, वही का वही उठा के पूछ लिया। तो सिंगैमी मतलब क्या होता है? Fusion of gametes. कैसे याद रखोगे? सिन मतलब सिंक्रोनाइज होना और गैमी मतलब गैमीट्स, दो गैमीट्स सिंक्रोनाइज कब होंगे? जब फ्यूज होंगे, ठीक। तो चलो अब मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 33, there is no natural death in single cell organism like amoeba and bacteria because, same question फिर से रिपीट हुआ है। क्वेश्चन बोल रहा है कि सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म जो यूनिसेलुलर है, जैसे अमीबा हो गया, बैक्टीरिया हो गया, उनकी डेथ ही नहीं होती, क्यों? अरे सीधा सा लॉजिक है, जब छोटे थे वो ग्रो ग्रो होते गए, उन्होंने बोला ओ नो बहुत ज्यादा साइज बढ़ गया है, चलो खुद को ही दो में डिवाइड करके वापस क्या बन जाते हैं, बच्चे बन जाते हैं, फिर और ग्रो होंगे, फिर बोलेंगे ओ नो बहुत ज्यादा साइज में डिवाइड हो, मतलब बड़े हो गए, चलो खुद को डिवाइड कर लेते हैं, वापस बच्चे बन जाते हैं। मतलब टेक्निकली देखा जाए तो ये कभी मरेंगे ही नहीं। बिल्कुल सही। सोचो अगर अपन भी ऐसे करते हैं, नहीं कर पाएंगे, हम सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, भूल गए हैं ना, हम यूनिसेलुलर नहीं है, मल्टी सेलुलर है वापस, ठीक है। तो यही रीजन लिखा हुआ होना चाहिए कि क्या ओनो, ओनो नहीं कि छोटे से बड़े हो गए और खुद ही बेसिकली क्या बन गए, डॉटर सेल बन गए, ठीक है, ऑफस्प्रिंग में कन्वर्ट हो गए। They can not reproduce sexually नहीं, they reproduce by binary fission नहीं। पूछा है कि क्यों वो मरते नहीं, इसका रीजन पूछा है, मतलब नेचुरली नहीं मरते। अलग से आप बोलोगे मैम ऐसा तो है तो हम तो एंटीबायोटिक्स यूज करते हैं, उससे तो बैक्टीरिया मर जाते हैं, वो तो तुम इंटेंशनली मार रहे हो, नेचर में अगर छोड़ दोगे तो वो कभी मरेंगे नहीं, ठीक। Parental body is distributed among the offspring, यही तो बोल रहे इतने देर से, साइज बढ़ गया खुद ही बच्चे बन गए, फिर बच्चे से साइज बढ़ गया खुद ही बच्चे बन गए, ठीक। They are microscopic नहीं, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देख लो, देख लेते हैं इसका explanation. There is no natural death, याद रखना नेचुरल डेथ बोला है, ठीक है, in single cell organism like amoeba and bacteria because parental body is distributed among the offspring. In such organism reproduction occur by cell division where a cell या parent divide into two half and each rapidly grow into an adult और ऑफस्प्रिंग। हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 34, the acrosome enable the sperm to, पूछ रहा है कि एक्रोसोम क्या करता है, तो जल्दी बताओ एक्रोसोम में होता क्या है? एंजाइम्स होते हैं। कैसे एंजाइम होते हैं? जो ओवम की लेयर को क्या कर सके, पेनिट्रेट कर सके। कौन सी लेयर को पेनिट्रेट कर सके? जोना पेल्यूसिडा। अब अगर तुम ऑप्शन देख रहे होगे तो बोलोगे मैम क्वेश्चन गलत है। क्वेश्चन गलत नहीं है, क्वेश्चन चलने दो, उसी में से हमें बेस्ट ऑप्शन को क्या करना है, चूज करना है। तो चलो देखते हैं, तो चलो देखते हैं क्या ऑप्शंस है। हेल्प इन मोटिलिटी, नहीं भैया, वो तो जोना पेल्यूसिडा को ब्रेक करने में हेल्प करता है, ठीक। प्रोड्यूस एनर्जी फॉर एक्टिविटी, तो माइटोकॉन्ड्रिया मिडिल वाला पोर्शन का काम है, एक्रोसोम का थोड़ी ना काम है। Penetrate vitelline membrane of ovum, अब बोलोगे मैम ऑप्शन तो गलत है, वापस चार में से जो बेस्ट है वो चूज करना है। ओवम को ब्रेक करने में हेल्प करते हैं, मतलब ओना ओवम की जोना पेलुसिडा को। अभी वहाँ वो नहीं लिखा है, विटेलाइन मेम्ब्रेन लिखा है, तो हम इसी को चूज करेंगे। अगला भी देख लेते हैं, fertilise more than one ovum, नहीं तो ज्यादा सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या है तुम्हारा ऑप्शन सी, इसलिए हम सी को मार्क करेंगे। नहीं तो टेक्निकली देखा जाए तो यहाँ विटेलाइन मेम्ब्रेन नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए तुम्हारा जोना पेलुसिडा। पर बहुत बार एग्जाम में ऐसे ही ट्रिकी क्वेश्चन दिए जाएंगे, अब तुम क्या करोगे, छोड़ के आओगे, छोड़ के नहीं आना है, ये तो सीधा सीधा आंसर है, ठीक है। चलो देख लेते हैं इसका answer. The acrosome head of the sperm contain the necessary enzyme hyaluronidase and acrosin to penetrate the membrane of ovum. अब वो इन जनरल ओवम की मेम्ब्रेन तो पेनिट्रेट हो रही ना, बस उससे मतलब रख रहे हैं। अब ये हमको पता है कि जोना पेलुसिडा होती है, ठीक है। अच्छा, जोना पेलुसिडा के बाहर कौन सी होती है, कोरोना रेडिएटा। और जो ये विटलाइन मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं, ये तो जोना पेलुसिडा के अंदर सबसे इनर मोस्ट मेम्ब्रेन है, ठीक। फिर भी हम क्या करेंगे, चूज करेंगे मोस्ट अप्रोप्रिएट को। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 35, one of the most important consequences of geographical isolation is, वो पूछ रहा है सबसे ज्यादा बड़ा कॉन्सिक्वेंस, कॉन्सिक्वेंस जो ज्योग्राफिकल आइसोलेशन होता है, होता क्या है हमें पता है, नई स्पीशीज बन जाती है। चलो देख लेते हैं। Random creation of new species, no change in isolated fauna, preventing speciation, speciation through reproductive isolation. तो अब अपन को चूज करना है कि करेक्ट क्या है। मैंने बोला नई स्पीशीज बनती है, पर क्यों बनती है, क्योंकि दोनों अलग-अलग हो गई। अब ये वाली स्पीशीज यहीं पे रिप्रोड्यूस करेगी, ये वाली स्पीशीज यहीं रिप्रोड्यूस करेगी, तो न्यू स्पीशीज तो बनेगी। मतलब ये तो है सही, पर अगर ये तब सही होता जब ये नहीं दिया होता, पर ये दिया हुआ है ऑप्शन, तो ये भी गलत हो गया और आंसर आ गया अपना वापस डी। अच्छा क्वेश्चन है, वापस क्या है, मोस्ट अप्रोप्रिएट को चूज करोगे। ये भी सही है, गलत नहीं है, पर ये ज्यादा सही है, ठीक। क्यों ज्यादा सही है? <coughs> क्योंकि अगर ज्योग्राफिकल आइसोलेशन हो गया, मैंने बताया ना कि अब स्पीशीज का हैबिटेट अलग-अलग हो गया, ठीक, वो वहीं के वहीं रिप्रोड्यूस करेंगे। चलो देख लेते हैं इसका explanation. Speciation through reproductive isolation is one of the important consequence of geographical isolation. Geographical isolation is a phenomena where a group of plant, animal or other living individual are separated from mixing gene within their same species. Geographical isolation may ultimately lead to the population becoming separate species by adaptive radiation. इसका रिजल्ट क्या है? पूरे मार्सुपियल मैमल्स, ठीक है, पूरा का पूरा एग्जाम्पल है, ठीक, ओके। मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। The use of antihistamine, जैसे एंटीहिस्टामाइन बोला क्या याद आएगा, अरे एलर्जी के ट्रीटमेंट के लिए, फिर भी देख लेते हैं। Adrenaline and steroid quickly reduce the symptoms of, तुम्हारा क्या आंसर है, एलर्जी। तो एकदम सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया, तुम्हारे शायद ट्वेल्थ बोर्ड में भी, भी पूछा गया था, वही है आंसर। चलो देख लेते हैं इसका explanation. Drugs like antihistamine, adrenaline and steroid quickly reduce the symptom of allergy. अच्छा, सिम्टम पूछे गए थे तुम्हारे बोर्ड में कि दो सिम्टम बताओ, कफ एंड स्नीजिंग या वाटरी आई या रनिंग नोज, ऐसा कुछ भी बताना था, ठीक है। उसके बाद क्यों होता है, क्योंकि आईजीई एंटीबॉडी प्रोड्यूस होता है, किससे होता है, मास्ट सेल से होता है। या फिर तुम लिख देते कि ये सारे केमिकल्स रिलीज होते हैं, ठीक। कौन से? एंटी हिस्टामाइन नहीं, हिस्टामाइन, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not a source of restriction endonuclease? पूछ रहे हैं बताओ इनमें से कौन सा सोर्स रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस का नहीं है। अब बोलोगे मैम हम कैसे बताएं, याद करो जो पीबीआर 322 है उसमें तुम क्या बनाते थे, जल्दी याद करो, तुम देखो वहीं से तुमको ना क्लूज मिलने लगेंगे। तुमने पढ़ा होगा P S T one, P U E one, ठीक है। फिर उसके बाद ई कोराई आर वन भी था, ठीक है। तो ई कोराई आर वन कहाँ से लिया हुआ है खुद बताओ मुझे जरा। ई कोराई, कोराई आर वन से दिख रहा है, कुछ कुछ समझ में आ रहा है। फिर तुमने पढ़ा होगा बाम वन, तो बाम वन दिख रहा है। उसके बाद तुम्हारे बहुत सारे हिंद टू भी देखा होगा, देख रहे हो कहाँ से लिया हुआ है, फर्स्ट लेटर जीनस से जहां से भी एक्सट्रैक्ट किया है, और अगले दो लेटर्स कहाँ से, उसके स्पीशीज से। तो अब बताओ कुछ तुमने इस टाइप का एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन का तो कुछ पढ़ा नहीं होगा, तो यही है तुम्हारा क्या सोर्स। मतलब देखो कितना इनडायरेक्टली लॉजिक है। बोलोगे मैम ये तो कहीं दिया ही नहीं है बुक में, नहीं दिया है ना, पर इनडायरेक्टली पूछा तो है। तो चलो देख लेते हैं अगला question. The Miller Urey abiotic synthesis experiment and other subsequent similar experiment showed that. अब ये तो पता ही है मिलर यूरे ने बेसिकली क्या किया था, हाइपोथेसिस प्रूव करके दिखाई थी, किसकी, जल्दी बताओ, जो दी गई थी ओपेरिन एंड हाल्डेन की। उन्होंने बोला था कि जो लाइफ है वो ए बायोजेनेसिस से या फिर लाइफ जो है, मतलब लाइफ नहीं, मतलब जो ऑर्गेनिक मैटर है वो इनऑर्गेनिक से बना हुआ है, नॉन लिविंग से बना हुआ है, इसी को इन्होंने प्रूव करके बताया था। तो देखते हैं, simple organic molecule can be form spontaneously under condition like those thought to prevail early in earth history. अच्छा रुक जाओ, the earliest life form introduce a large amount of oxygen to the atmosphere. Life can be created in a test tube. नहीं भैया ये तो 100% है। Long chain of DNA can form under abiotic condition. Correct क्या है, सबसे पहला वाला जिसमें दिया है ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल किससे बनेगा, इनऑर्गेनिक चीजों से, जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, कि सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल क्या कब बन सकते हैं और नॉन लिविंग थिंग से या इनऑर्गेनिक चीजों से, जो कहाँ थी, अर्ली अर्थ में प्रेजेंट थी। हुई क्या क्लियर? आगे देखते हैं इसका explanation. Stanley Miller and Harold Urey created in the laboratory condition compared to those of early earth with water, vapour, hydrogen, methane and ammonia. The Miller Urey apparatus produce a variety of amino acid and other organic compound found in living organism today. हुआ क्लियर? चलो आगे देखते हैं अगला question, question number 39। Two plants can be consecutive, uh, conclusively said to belong to the same species if they, वो पूछ रहे हैं कि दो प्लांट को हम बोल सकते हैं कि एक ही स्पीशीज को वो बिलोंग करे। तो याद करो स्पीशीज की डेफिनेशन क्या होती है? ऐसे दो ऑर्गेनिज्म अगर हम बोलेंगे कि वो स्पीशीज को बिलोंग कर रहे हैं, अगर वो रिप्रोड्यूस कर रहे हैं आपस में और फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब इससे मिलते जुलता जो भी ऑप्शन मिले वो तुम्हारा आंसर है। Have more than 90% similar gene, नहीं ऐसे तो भैया मेरा और बंदर का, मतलब मेरा नहीं, हम सब का, ह्यूमन का और बंदर का भी है, पर दोनों जीन तो सिमिलर नहीं है। हम हम इनफैक्ट हम सारे जन 99.9% सिमिलर है और ह्यूमन और चिंपैंजी 90% सिमिलर है, पर भैया अलग अलग स्पीशीज है तो हटाओ इसे। अच्छा, look similar and possess identical secondary metabolites, नहीं, have same number of chromosome जरूरी नहीं, can reproduce freely with each other and form seeds, हाँ ये बोलेंगे क्योंकि देखो ध्यान से, अब यहाँ पे टू प्लांट्स बोला गया है, मैंने क्या बोला कि स्पीशीज की डेफिनेशन क्या होती है कि रिप्रोड्यूस करे और फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को बनाए, तो ये देखो कुछ इस तरीके से बोला है, can reproduce freely freely with each other and form seeds, seeds मतलब क्या, ऑफस्प्रिंग ही तो, ठीक। आ, चलो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। If two plant reproduce freely with each other and form seed, they are concluded to belong the same species. Plant belonging to same species are able to reproduce freely freely with each other. हुआ क्लियर? आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पे। अच्छा, four DNA molecule are shown below, ठीक है भैया। These molecule were denatured by heating and then cooled and allowed to renature. अच्छा, which of the four molecule will show highest melting temperature? वो पूछ रहे हैं सबसे ज्यादा मेल्टिंग टेम्परेचर किसका रहेगा, तो सीधा सा लॉजिक है जिसमें सबसे ज्यादा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बना हो, ATGC का बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बना हो। तो अगर यहाँ ध्यान से देख सकते हो तो एक वाले में सिर्फ, अच्छा एक बात बताओ, तुम ध्यान से देखोगे तो एक बॉन्ड गलत है और एक बॉन्ड सही बना हुआ है, आधी चीजें तो वहीं डिडक्ट हो जाएंगी इस वाले क्वेश्चन में। देखो एक मिनट, जिसमें क्या क्या रहेगा, सबसे ज्यादा जीसी कंटेंट होगा, ठीक है। सबसे पहले बात मुझे बताओ, ये एक के साथ एक कौन कौन बन, कौन बनाता है? अगर ये डीएनए मॉलिक्यूल है, एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, तो एक के साथ एक कौन बनाता है, टी के टी के साथ टी कौन बनाता है, तो ये तो ऑप्शन ही गलत है, हटाओ इसे। अच्छा, एक ऐसा है जिसमें एटी एटी कंटेंट ही है। अच्छा, अब दूसरा देखो कि अब यहाँ पे पेयरिंग ठीक की हुई है, सी के साथ जी, जी के साथ सी, ए टी, ए टी, बाकी ये सब किया हुआ है, पर यहाँ का एक गायब है, तो इसको भी हटाओ। ऑटोमेटिक तुम्हारा डिडक्शन से वो ऑब्जर्व करना है, बोलो कि मैम कैसा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन भी दे देते हैं, एकदम बेसिक कॉमन सेंस से सॉल्व करने वाले और थोड़ा सा लॉजिक, ठीक है। तो याद होगा हम बोलते हैं चागाफ रूल में भी, चागाफ रूल में नहीं, खैर क्या चागाफ रूल तो बोलता है कि एक दोनों प्यूरिन्स और पायरिमिडिन का रेशियो एक होना चाहिए, पर तुमने पढ़ा होगा कि जिस भी डीएनए में ये वाला इंफॉर्मेशन मैं कहाँ से बता रही हूँ, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से बता रही हूँ कि अगर जहाँ सैटेलाइट डीएनए मैंने समझाया था वहां पे कि अगर जीसी कंटेंट ज्यादा रहा तो हम ये बोल सकते हैं वो डीएनए वो थोड़ा हैवी हो जाता है। ये हमने पढ़ा हुआ है सैटेलाइट डीएनए में, डीएफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जब मैंने समझाया था उस जगह मैंने इसका थोड़ा जिक्र किया हुआ था। अब वही इंफॉर्मेशन वो एक लाइन उठा के उन्होंने यहाँ पूरा का पूरा क्वेश्चन बना दिया है। तो याद रखो कि जहां जिस भी चीज में जीसी कंटेंट ज्यादा रहेगा वो डीएनए की डेंसिटी थोड़ी थिक रहेगी या वो डेंसिटी थोड़ी हैवी रहेगी, और सीधा सा लॉजिक है कि उसको तोड़ना भी, कोई भी चीज अगर पतली स्ट्रैंड है उसको तोड़ना इजी है, मोटी स्ट्रैंड है उसको तोड़ना मुश्किल है। तो सीधी सी लॉजिक है, जिसमें जीसी कंटेंट ज्यादा होगा वो क्या रहेगा, वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा, ऐसा याद रख सकते हैं हम, ठीक है। अब बाकी दो ऑप्शन तो एकदम ही गलत है, सिर्फ ऑब्जर्व करके ही तुम हटा सकते हो। एटी एटी कौन सा ऑप्शन है, और यहाँ पे तो एक दिया ही नहीं है। अब यहाँ पे सिर्फ ए और ए टी ए टी यही कैसा डीएनए हुआ, ठीक। तो DNA molecule with high GC content will have highest melting point या हाईएस्ट मेल्टिंग टेम्परेचर। तो ये इंफॉर्मेशन ले लो। अब देखो कितनी छोटी सी इंफॉर्मेशन पर उन्होंने यूज कैसे कर लिया इस क्वेश्चन के फॉर्म में। वापस अब वो बोल भले इतना सारे हैं, ठीक है, इतना सारी सारी चीजें लिटरेचर दिए जा रहे हैं, ऐसा हुआ वैसा हुआ, अपन को तो अपन थोड़ा कॉमन सेंस भी लगाओ, क्या टी के साथ टी बाइंड करता है, तो ये ऑप्शन गलत हुआ। <coughs> फिर यहाँ देखो क्या एक डीएनए में सिर्फ ए और टी होता है, यहाँ देखो ये ए और टी लिखा है, नहीं ये गलत हुआ। यहाँ देखो यहाँ एक एक बेस पेयर मिसिंग है, बोलोगे मैम ये तो प्रिंटिंग एरर होगा, नहीं नहीं नहीं, जानबूझ के भी ऐसे क्वेश्चन डालते हैं, तो ये भी गलत हो गया। तो अगर तुमको नॉर्मल भी कुछ नहीं पता है, मैं तो बोल रही हूँ ऐसा डिडक्शन लगाओ कि तुम्हें नॉर्मल में भी कुछ नहीं पता है, फिर भी बेसिक लॉजिक से तुम्हारा आंसर निकल आएगा। पर सिंस लॉजिक लगा ही रहे हो तो ढंग का लॉजिक याद कर लो कि जिसमें भी जीसी कंटेंट ज्यादा होता है वो क्या होता है, ज्यादा उसका टेम्परेचर, उसका बॉन्ड ब्रेक करने में तकलीफ होगी और इसलिए उसका मेल्टिंग टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा, ठीक। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 41 पे। A certain patient is suspected to be suffering from acquired immunodeficiency syndrome AIDS, which diagnostic test technique will you recommend for its detection? ये तो वापस एनसीईआरटी का स्ट्रेट क्वेश्चन हो गया। एड्स को कैसे डिटेक्ट करते हैं? एलाइजा मेथड से, बस, ठीक है। तो एलाइजा क्या है? Enzyme link immunosorbent assay is a fundamental tool of clinical immunology and is used in initial screen for HIV detection. एक और ये किस पे बेस्ड है? एंटीजन एंटीबॉडी इंटरैक्शन पे ये टेक्निक डिपेंडेंट है। मूव करें आगे, question number 42, messenger molecule release by virus infected cell, इतना ही बोल दो, वायरस इन्फेक्टेड सेल, क्या आंसर हुआ? इंटरफेरॉन्स, ठीक है। That bind to the surface of healthy cell and stimulate them to synthesize protein that prevent viral reproduction are called. अब देखो सिर्फ इतना ही काम का है अपना, बाकी तो सब अपन को पता ही है, फिर भी पढ़ लिया करो। क्या आंसर हुआ इसका? इंटरफेरॉन, सीधा सा आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43, प्रोजेस्ट्रॉन, जल्दी बताओ प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है? प्रेगनेंसी को मेंटेन करता है, ठीक। इन द कॉन्ट्रासेप्टिव पिल, अब वो पूछ रहे बताओ क्या करेगा प्रोजेस्ट्रॉन? प्रिवेंट ओव्यूलेशन, ठीक है, क्योंकि बट ऑब्वियस जहां प्रोजेस्टेरॉन, प्रोजेस्टेरॉन निकलता रहेगा, प्रोजेस्टेरॉन जन निकलता रहेगा, वो बेसिकली क्या करेगा कि प्रेगनेंसी को मेंटेन करना है, मेंटेन करना है मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं होनी चाहिए, ब्रीडिंग, ब्रीडिंग बोल रही हूँ, ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए, एंडोमेट्रियम की लेयर टूट के बाहर नहीं आनी चाहिए, नहीं आनी चाहिए मतलब इसी को मेंटेन करना है। ये कब होगा? जब अगला ओवम नहीं निकलेगा, अगला ओवम नहीं निकलना मतलब ओव्यूलेशन को रोक दो। हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं आगे। Birth control pill, oral contraceptive check ovulation in female by inhibiting the secretion of follicle stimulating hormone and luteinizing hormone that are important for ovulation. हुआ क्लियर?
चलो क्वेश्चन नंबर 42, अगर ध्यान से देखोगे एक ही पेपर में तीन क्वेश्चन एक ही चैप्टर से, वो है रिप्रोडक्टिव हेल्थ। तो कितना इंपॉर्टेंट है वो चैप्टर, ठीक है। स्पेसिफिकली उसके जो मेथड्स है, फुल फॉर्म्स भी और साथ में कॉन्ट्रासेप्टिव टेक्निक्स भी। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे। Mature Graafian follicle is generally present in the form of a healthy human female around. अब ये तुमको पता है कि मिड डे पे क्या होता है, ओव्यूलेशन होता है, तो उसके एक दो दिन पहले क्या होगा, मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल मिलेगा ओवरी में। अब अगर 28 डेज की साइकिल लेके चलो तो फोर्टीन डे क्या है तुम्हारा मिड डे, जिसमें होगा ओव्यूलेशन, तो कुछ एक दो दिन आगे बस। अब वही उसी के आसपास का ऑप्शन देख लो, तो 18 टू 23 डे नहीं तो बहुत पीछे हो गया। 24 टू 28 डे लो मेंस्ट्रुअल साइकिल आने ही वाली है, सब खत्म हो चुका है। Fifth to eight day of menstrual cycle नहीं, मेंस्ट्रुअल साइकिल जस्ट खत्म हुई, ओव्यूलेशन अभी होगा, मिड डे में होगा। मिड डे मतलब कौन सा, अराउंड 14, तो 14 के आसपास मतलब आखिरी वाला ऑप्शन सूट कर रहा है, 11 to 70 day, days of menstrual cycle. अब अगला, the term terror of Bengal is used for, अब ये तुमको पता है बंगाल, टेरर ऑफ बंगाल को बंगाल टाइगर के लिए यूज नहीं करते, फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस यही हुआ था। ये क्या था, एलियन स्पीशीज इन्वेजन। किसका, जिसको मैं क्या बोलती हूँ, जलकुंभी। मैं नहीं, हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, जलकुंभी या फिर वाटर हाइसिकैंथ या फिर इकॉर्निया, ठीक। चलो उसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। The excessive growth of a floating aquatic plant water hyacinth Eichhornia crassipes causes havoc in India by blocking our waterway. In India it is also known as terror of Bengal. तो टेरर ऑफ बंगाल टाइगर नहीं है, ठीक है ना, तो कैसे ऑप्शन दिया है फिर भी इस टाइप के ऑप्शंस नहीं आएंगे, इतना भी सिंपल ऑप्शन नहीं आएगा। हाँ, कभी-कभी अगर ऐसा हो कि पेपर का लेवल बहुत टफ जा रहा है तो फिर कुछ क्वेश्चंस इस कैटेगरी में आ जाएंगे। आगे, water hyacinth can grow abundantly in nutrient rich water body and causes an imbalance in the aquatic ecosystem that result in the death of fishes and other aquatic organism. अब ये क्वेश्चन आखिरी की तीन लाइन भी क्वेश्चन आ सकता है कि क्यों वाटर हाइसिकैंथ को टेरर ऑफ बंगाल बोलते हैं, क्योंकि वाटर हाइसिकैंथ जो एकॉर्निया वो डिसॉल्व ऑक्सीजन को यूज कर लेता है। रिजल्ट ये होता है कि पानी में जो ऑक्सीजन है वो कम होने लगता है, डिप्लीट होने लगता है और एक्वेटिक लाइफ खत्म होने लगती है, ठीक। चलो मूव करते हैं आगे। Question number 46, in sexual reproduction offspring resemble the parents. अब पेरेंट्स किससे, स्ट्रक्चरली, फंक्शनली क्या, क्योंकि दो ही ऑप्शन दिख रहे हैं। तो भैया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में होता है वेरिएशन नाम की चीज आती, थोड़ा बहुत मैच कर सकते हैं, एग्जैक्ट मैच नहीं हो सकता है, पहली बात। चलो तो structurally but not functionally, functionally but not structurally, both structurally and functionally, and neither structurally nor functionally. तो हम बोल सकते हैं फंक्शनली बट स्ट्रक्चर अलग अलग रहेगा। देखो फंक्शन तो सेम ही करेंगे ना, जिस जैसे माँ बाप के कैरेक्टर्स थे वो कैरेक्टर तुम में भी एक्सप्रेस होंगे, हाँ दिखेंगे अलग पर काम तो वही काम करेंगे। अब जैसे आंखों, ऐसा ये अब बोलो कि मैम कितना अजीब क्वेश्चन है, समझाओ जरा। तो सुनो, अब जैसे माँ बाप के पास थी आंखें, आंखें क्या काम कर रहे हैं, देखो आंखों का काम है देखना, तो तुम में भी आंखें हैं और तुम भी देख ही रहे हो उनसे। हाँ ये अलग बात है कि उनकी आई का कलर ब्लैक होगा, तुम्हारा ब्राउन हो गया, ठीक है। तो स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से अलग हो सकता है क्योंकि वेरिएशन नाम की चीज होती है, बट फंक्शनल तो फंक्शन तो वही करेगा ना, ठीक। अब हाइट है, अब हाइट हो सकता है वेरी करे, जैसे पेरेंट्स का कोई एक कैरेक्टर डोमिनेंट कैरेक्टर आ जाए, दूसरा पेरेंट था जो हाइट में कम था पर कोई हाइटेड वाला ही कैरेक्टर ले लिया, अब उसके पॉइंट ऑफ व्यू से तो हाइट तो कम रह गई, तो स्ट्रक्चर तो अलग हो गया पर काम तो वही कर रहा है, ठीक। चलो देख लेते हैं इसका explanation. Sexual reproduction is mostly biparental. Biparental मतलब दो पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट रहता है। It involve meiosis, gamete formation and usually fertilization also and introduce genetic variation in the offspring and play a role in evolution of species. तो हम, मैंने बताया था, हम सब लोग 99.9% सिमिलर है, बस वो जो 0.1 डिफरेंस है वो बेसिक किस चीज का है, स्ट्रक्चर का ही है। फंक्शन तो वही है ना, जो मेरे अंदर एचसीएल काम कर रहा है स्टमक के अंदर, वही सेम एचसीएल तुम्हारे अंदर भी काम कर रहा है, ठीक। जो सेम मेरे अंदर, अ, मसल्स जो बनी है मायोसिन और एक्टिन की बनी हुई है, तुम्हारे अंदर भी उसी की बनी हुई है, फंक्शन तो सेम ही है, ठीक। हाँ अब ये अलग बात है कि किसी में अगर ढंग से काम नहीं करी तो उसको मस्कुलर प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। मतलब फंक्शन, बेसिक फंक्शन सेम है, स्ट्रक्चर अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Silencing of a gene could be achieve through the use of, ये तो सेम क्वेश्चन आ गया, हमने पिछले मॉक टेस्ट में पढ़ा था कि जीन साइलेंसिंग करना है तो क्या करो, आरएनएआई टेक्निक यूज करो, या फिर एंटीसेंस अगर आरएनए बन गया तो वो क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा हमारे आरएनए का, बन जाएगा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, और वो बेचारा जो आरएनए है, एमआरएनए मोर प्रिसाइजली, क्या नहीं हो पाएगा, ट्रांसलेट नहीं कर पाएगा खुद को और प्रोटीन का फॉर्मेशन नहीं होगा, तो फाइनली जीन एक्सप्रेशन हो ही नहीं पाएगा, ठीक। तो इसका आंसर है बाय बोथ। कौन सा both? That is short, short interfering RNA, that is RNAi और एंटीसेंस आरएनए। हुआ क्लियर? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। The name of Norman Borlaug is associated with, अभी अपन को कुछ इंफॉर्मेशन याद करनी पड़ेगी, ये तुम्हारी बुक में अलग-अलग जगह मेंशन्ड है, किसके साथ है, ग्रीन रेवोल्यूशन। चलो देख लेते हैं। The term green revolution refer to the very substantial increase in yield obtained by breeding high yield variety of crop under intensive application of fertilizer, irrigation and pesticides. The worldwide increase in productivity has come to the known as the green revolution, for which Doctor Borlaug won the Nobel Peace Prize in 1970. चलो तो ये इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, अलग से क्वेश्चन है, पहली बार क्वेश्चन आया है रेवोल्यूशंस पे, ग्रीन रेवोल्यूशन पे, तो आ सकता है, ठीक है। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे। एन इकोसिस्टम है, सब बिना ऑप्शन देखे ही बता सकते हैं, बायोटिक एबायोटिक का इंटरेक्शन, बस अब ये बेस्ट जो एक्सप्लेन करे वो अपना ऑप्शन है। Group of component that interact with one another, नहीं भैया बायोटिक बोलो, एबायोटिक बोलो, हैबिटेट में इंटरैक्ट कर रहे हैं ये बोलो। उसके बाद group of interacting species in one place at one time, नहीं।
बायोलॉजिकल कम्युनिटी, बायोलॉजिकल मतलब बायोटिक फैक्टर, ठीक है, and components of the physical environment, physical environment मतलब एबायोटिक फैक्टर, धूप हो गई, सॉइल हो गया, एयर हो गई, वाटर हो गए, बिल्कुल सही, एकदम फिट बैठ रहा है। Which with which the community interact, बिल्कुल सही। Group of interacting chemical and their cycle, नहीं, केमिकल कब से आने लगे, बायो जियो केमिकल साइकिल के बारे में थोड़ी ना पूछा है, ये क्या है, इकोसिस्टम के बारे में, तो आंसर हुआ अपना सी। चलो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Any unit which include all the organism interacting with the physical environment so that a flow of energy lead to clearly defined trophic structure, biotic diversity and material cycle within the system is called ecosystem. आ जाते हैं आज के मॉक टेस्ट के आखिरी क्वेश्चन पे। There is no difference between, अच्छा डिफरेंस नहीं है किसके बीच में, सेकेंडरी कंज्यूमर एंड हर्बीवोर। अरे हर्बीवोर तो क्या है, प्राइमरी कंज्यूमर, तो हटाओ इसे। प्राइमरी कंज्यूमर एंड हर्बीवोर, बिल्कुल सही, फिर भी दिल है कि मानता नहीं, अगले दो ऑप्शंस भी देख लो। First trophic level and herbivore, नहीं, फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल कौन होता है, प्रोड्यूसर्स होते हैं, तो गलत। Primary carnivore and second trophic level, secondary trophic level पे कौन आएगा तुम्हारा, प्राइमरी कार्निवोर आएंगे, नहीं, सेकेंडरी ट्रॉफिक लेवल मतलब बेसिकली हर्बीवोर्स ही आएंगे, तो ये भी गलत लिखा है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ तुम्हारा, बी, जो है प्राइमरी कंज्यूमर एंड हर्बीवोर, क्योंकि दोनों एक ही चीज है, ठीक। तो देख लो, herbivore animal are primary consumer in terrestrial ecosystem. और यहाँ पे तुम्हारा मॉक टेस्ट थ्री हो, अ, थर्टीन होता है खत्म। तो क्या करेंगे, जो भी मॉक टेस्ट बच गया है जाके सॉल्व कर लो। एक्सप्लेनेशन लग रहा है कि नहीं, इसका नहीं समझ में आया, तो क्या करेंगे, वापस जाके पढ़ेंगे। जो आज टास्क दिए हैं वो टास्क भी कंप्लीट करने हैं, और जो जो वीक एरिया है उस पर आप फोकस करना है, काम करना है, स्ट्रॉन्ग एरिया को और स्ट्रॉन्ग बनाना है। तो उसके लिए क्या करना है, Magnet Brains की वेबसाइट पे जाना है, W W W dot Magnet Brains dot com. जैसे एंटर दबाओगे ये होम पेज आएगा, CUET को सिलेक्ट करो, बस फिर क्या करोगे यहाँ पे और मॉक टेस्ट सिलेक्ट करो, क्योंकि टाइम कम है तो बेस्ट तरीका है मॉक टेस्ट सॉल्व करो, ठीक है। उसके ऊपर सिलेक्ट करो और सुनते चलो, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। लेके आ रही हूँ मैं एक और मॉक टेस्ट, तो बने रहना है मेरे साथ Magnet Brains के साथ, तब तक पढ़ते रहना है और बने रहना है, पढ़ते रहना है, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में।